स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि given that the displacement of the body is a function of time as follows. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है x equals to two t four plus five, two t to the power four plus five, ये displacement का फंक्शन दिया हुआ है टाइम के रिस्पेक्ट में, और जो बॉडी है उसका मास है दो के जी। तो आपसे पूछ रहा है what is the increase in its kinetic energy one second after the start of motion. जब motion चालू हुआ है उसके एक सेकेंड के बाद उसका kinetic energy कितना बढ़ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम, जब आप kinetic energy निकालते हैं तो आपको फॉर्मूला यूज करना होता है half M V square. So kinetic energy is basically equals to half of M V square, ठीक है। तो अगर आपको वेलोसिटी पता ही नहीं है तो फिर kinetic energy कैसे निकालेंगे। इस वजह से जो भी इक्वेशन यहाँ दिया हुआ है, displacement का इक्वेशन यहाँ पे दिया हुआ है, उसको टाइम के रेस्पेक्ट में पहले तो डिफरेंशिएट करना पड़ता है। तो मेरा इक्वेशन है x equals to two t to the power four plus five. अब इस इक्वेशन को टाइम के साथ डिफरेंशिएट करो तो ये हो जाएगा d x by d t, जो वेलोसिटी दे देगा। So d x by d t equals to two का डिफरेंशिएशन नहीं होगा, और टी का पावर कितना है, फोर है, तो टी का पावर फोर है तो फोर बाहर आ जाएगा और टी का पावर में हो जाएगा four minus one plus five. देखो फाइव अकेला, उसके साथ टी नहीं है, तो यह एक तरह से पूरी तरह से कांस्टेंट टर्म हो गया, तो इसका डिफरेंशिएशन हम जीरो लिखते हैं। तो यहाँ पर d x by d t ही आपका क्या है, वेलोसिटी है, और वेलोसिटी इक्वल्स टू हो चुका है फोर इंटू टू एट, और टी का power four minus one three, eight t cube. ये मेरा वेलोसिटी का इक्वेशन आ चुका है। तो हमसे पूछा था increase in its kinetic energy one second after the start. इसका मतलब कि, अ, जीरो सेकेंड पे कितना kinetic energy, अ, कितना वेलोसिटी था, तो at t equal to zero, t equal to zero second velocity क्या होगा, एट टी क्यूब, टी के जगह जीरो रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो। तो इनिशियल वेलोसिटी इसका जीरो था, तो इस वजह से जो भी इनिशियल kinetic energy होगा वो भी यहाँ पर जीरो होगा। अब इसके एक सेकेंड के बाद हम देखते हैं, तो आफ्टर वन सेकेंड या एक सेकेंड के बाद, एक सेकेंड के बाद अगर बात करें तो at t equal to one second, तो at t equal to one second मेरा फाइनल वेलोसिटी कितना हो जाएगा, एट इंटू टी का क्यूब मतलब वन का क्यूब टाइम का क्यूब इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एट। तो फाइनल kinetic energy मेरा कितना आ चुका है, तो फाइनली मेरा kinetic energy हो जाएगा हाफ एम वी स्क्वायर। तो यहाँ पर हाफ एम का वैल्यू कितना है, दो के जी का मास है, और वी स्क्वायर मतलब सिक्सटी फोर, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो ये टू और टू कट गया, तो फाइनली कितना आ गया, सिक्सटी फोर जूल। तो शुरुआत में मेरा kinetic energy जीरो था और फिर एक सेकेंड के बाद जो kinetic energy हो चुका है वो हो चुका है सिक्सटी फोर जूल। तो इंक्रीज कितना हुआ है, जीरो से सिक्सटी फोर जूल का यहाँ पर हमको इंक्रीज देखने को मिल रहा है। Thank you.